गाईज मैं सबको एक चीज़ कहना चाहूँगा कि चंदरयान टूज हुआ है वो सेक्सेस्फुल रहा है 95% ऐसा मत सोचो कि फेलियर हो गया है भाई साब वहाँ पे और बिटर पॉंच चुका है और बिटर एक साल तक वहाँ पे और बिटर का चक्र काटता रहेगा और हमें ब कियाने कर दिया है ठीक है थोड़ी सी चूक हो गई है वो अगली बार पूरी हो जाएगी पर अभी हमें इस बात की खुशी बनानी चाहिए कि एट लीस्ट हमारा और बिटर वहाँ पे लग गया है जो कि और कोई अभी तक नहीं कर पाया है तो यार जहन हेलो नमस्कार दोस जोड नमबर कितना है वो मेरे को बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है और यहाँ पर मैं आपको बता दू इसका अंदाजा मैं इसलिए नहीं रखता क्योंकि यार लोग यहाँ पर नमबरिंग देते हैं अपनी सीरीज को पता नहीं क्यों बड़ मैं अपनी सीरीज को नमबरिं स्मार्टफोंस के अगर आप वो स्मार्टफोंस जीतना चाहते हो चांसे बनाना चाहते हो तो नीचे लिंक दे रखें डिस्क्रिप्शन में जाके देख लो तो मज़ा आ जाएगा और लास्ट चो मैंने पब जी की वीडियो डाली है सेकेंड चैनल में उसका मैंने पिन करते थे और Q&A महीने में एक बार करते थे और यही चीज में आप से पूछना चाता हूं कि क्या हम वो चीज़ फिर से वापिस लाएं या फिर हर संडे को Q&A वीडियो ठीक है तो यहार उपर पोल दे रखा है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा आपको चूस करना है एक महीने में एक Q&A हो या तो महीने के लास्ट के दिन या पहले दिन और रूटीन में हर संडे में लाइफ सेशन करू या फिर आपको हर संडे को यहां पर आपको एक Q&A वीडियो चाहिए लाइफ वीडियो से आपको कोई लेना देना नहीं है तो पहला यहां पर जो सवा इस वक्त जो कि अच्छे है और एक price point पे बहुत सारे phone आने वाले होते हैं तो यार अगर आप अपना budget बता दोगे तो मैं आपर बता पहूँगा कि भाई आपको अभी एक phone ले लेना चाहिए या वेट करनी चाहिए हमीस भाई पूचरे कि जी स्वाबी जी अंडर 15,000 पॉप कौन सा जादा अच्छा phone लगा आपको तो यार मेरको कही ना गई जो realme 5 अवा थोड़ा सा जादा बेटर phone लगता है अगर आपको purchase करना तो आप definitely ले सकते हो रोनी खान realme xt का price पूच रहे तो कही ना गई लीक हो रही है 16,000 रुपए मुझे नहीं लगता 16,000 में आएगा कही ना कही सेम प्राइज इसका हो सकता है 17,000 तो देखते है यार क्या होने वाल है तो बहुत सारे कोशन ऐसे है कि 15,000 में कौन सा phone ले है और यहाँ पर हमारे प्रशांत भाई ने भी यही पूचा है तो 15,000 में इस वक्त बेस पोन realme 5 रो ही है Music for you कह रहे है कि Honor 9X का बाने वाल है इसके बारे में यार जल्द पताएंगे जैसे ही हमें पता चल जाएगा अर्शद भाई बूच रहे है कि मोबाईल में ब्रैंड कौसा है जी सौमी जी है एश्टेक लगा के और भाई साहव एक बात बता दू कि ब्रैंड इस वक्त तकरीमन सारे अच्छा गाम कर रहे हैं चाहे वो realme हो, Xiaomi हो, Samsung हो, Apple हो, जो मर्जी हो हाँ गिने चुने ब्रैंड है जोगी यार पता नहीं क्या कर रहे हैं इस वक्त जैसे कि हमारे LG है, HTC है इन्हों वापसी की थी यार पता नहीं क्या लेकर आए बर इस वक्त तो Infinix जैसे Mobile Techno ये ब्रैंड भी काफी अच्छे यार बढ़िया काम कर रहे है तो इस वक्त ब्रै बाफिकार एटलीस इंटीग्रेटट ग्राफिक ज़रूर ओने चाहिए, आपके अगर इंटीग्रेट ग्राफिक नहीं है तो आपका PC नहीं काम करेगा, हाँ अगर आप पबची एमुलेटर चलाते हो आप सोच रहो कि पबची एमुलेटर चलाते हो इस चोटी- बोडी पता नहीं M3 कब आएगा पपाई भाई ने भी यह कोशन पूछा है Max Pro M3 के लिए पर उन्हें कुछ है कि Max Pro M2 लेना सही होगा Max Pro M2 तो बिल्कुल मत लेना मैं सहीधी बात बोलूगा इससे अच्छा कोई और फोन की तरफ जाओ या फिर वेट करो फरीन भाई कहा रहे है कि बाई रियल्मी का XT लू या फिर गैलेक्सी A50 लू तो बैटर चोईस तो XT रहेगी मेरे भाई तो XT का वेट कर लो थोड़ी सी आतिव मेरे भाई पूछ रहे है कि अमन मेरे भाई लब यू लब यू टू मेरे ब्रो थैंकी सो मच प्यार देने के लिए और कहरें कि 15,000 में Nokia 8.1 देखने को मिल गया इनको और इन्होंने ओडर भी कर दिया तो या डील तो अच्छी है 15,000 में फोन काफी बढ़िया है 8.1 और यार अच्छा फोन है और पुराने सुस्क्राइबर हैं कह रहे हैं कि सो मच यार साथ निभाने के लिए और निभाते रहो प्यार देते रहो और Nokia 8.1 बढ़िया है रोईत मेरे भाई अंडर 12,000, Redmi Note 7 या Realme 5 इसफ़र बहुत अच्छा है पर आप अगर 1000 जादा डालके Mi A3 परचेस कर लो तो मैं कहूंगा सबसे बड़े अगाम की है फोन के मास्टर जी पूछ रहे हैं जी जौमी नी ब्रो, have you ever played a mod of a game नहीं भाईया मैंने कभी mod करके game को आज तक नहीं कहला तो पता नहीं यार मेरे कभी कोशिश ही नहीं गई है इतना कभी time नहीं मिला मेरे को mod करने में थोड़ time लगता है तो नहीं खेली है ओके तो हमारे ब्रॉली सामा कह रहे है कि यार भाई 1.7T का price क्या होगा उसके लिए वेट करूँ यार 1.7 लेलू 35,000 का budget है मेरे को पता नहीं यार 35,000 में मुझे नहीं लगता 1.7T आएगा 35,000 में 1.7T तो अच्छा है बट आप वेट कर लो क्या पता 70 का price बढ़ी आई रहे आसपास रहे 36,000 में आजाए तो यार थोड़ा सा वेट करना हो सकता है कि वर्त हो तो भाई इंडिया टिक टॉक पूछ रहे है कि हमारा Realme X में Android Q कब आएगा भाई जिस दिन इसमें Android Q का अपडेट आ गया मैं उससी दिन वीडियो डाल दूँगा तो आपको पता चल जाएगा रगूग यार दो आई गिववे के रिजल्ट का वैर गिववे के पहली बाद तो लिंक रीचे दे रहाए जैसे कि मैंने आपको स्टार्ट में पता दिया था Snapdragon के साथ आता है और ये G90T से बहुत ज़्यादा powerful है तो मैं आपको सीवी बात बोलूँगा gaming के लिए वो phone बहुत ही बढ़िया है तो आप ले सकते हो Poco F1 पर आप एक overall all-rounder का होगे फिर तो Redmi Noted Pro होगा अच्छा जी हमारे हीमू बातियां यहाँ पर कह रहे हैं कि मतलब अपने आपको इतना उचा मत समझ और यही hashtag मिला था अपने आपको महान दिखाने के लिए इसके उपर मुझे हसी आ रही है मैंने अपने hashtag में ऐसा भी कुछ यूज नहीं कर लिया ला कुछ unique word चाहिए था जो कि पहले कभी यूज ना किया गया हो तो मैंने अपने channel के हिसाब से रखा है जिसकी चलती है जल रही है भाई haters तो hate करेंगे भाड़ बे जाओ मेरे को लेना दिना नहीं है जो मेरे प्यारे भाई मेरे को प्यार करते है मुझे उनसे लेना देना है और यार जिनको मतलब हर एक बात पे nux निकाल नहीं है उसका हम क्या कर सकते शुबम भाई कह रहे हैं कि which is the best compact size phone यहाँ पर इस वक जो mi a3 launch किया गया इसका जो size है वो बहुत ही बड़िया यार compact है एकदम और इतना compact phone आज के time पे देखने को नहीं मिलता है तो यार वो phone बहुत ही बड़िया लगता है अमान रॉक्स भाई कह रहे हैं कि यार शुरुवात कहां से की और YouTube चैनल का माइंड में कहां से आया है तो मैंने उसके उपर बनानी शुरू की और लोगों ने बहुत अच्छा response दिया जब मेरे को लोगों का response मिलना शुरू हुआ मेरे को प्यार मिलना शुरू हुआ आप सब से तहर मेरे को लगा क्यों ना यार इस प्यार के लिए काम गिया जाए जब आपका प्यार मिलता है ना यार वो सबसे बड़े है लगता है जब वीडियोस पे लाइक और comment आते ना अच्छे अच्छे मुझा सा जाता है फिर वो मन करता है कि हाँ यार अगली वीडियो बनाए ओके हमारे आर पी ओल इन वान कहरे हैं कि रियल में एकसा प्राइमरी यूज़ कर रहे हैं तो इसके प्रोज और कॉंस बता दो यार क्या एक्स्पीरेंस है तो इसका मैं रिव्यू डाल चुका हूँ जाबे प्रोज कॉंस सब कुछ बता रखा है जाके देख लो मेरे भाई और इगेमी बाई दिवाश कह रहें Mac Pro M2 में Android Q कब आएगा मुझे नहीं लगता कि Android Q इस पोन में देंगे देंगे भी तो पता नहीं कौंस है नए बग्स आड़ करेंगे तो मेरे को नहीं पता Mac Pro M2 का कुछ भी अकाश कह रहें Note 7 जो बंद हो चुका है मतलब वह शौमी को करना था नोट 7S डारेक्ट ले आते तुम पहले नोट 7 ले आये नोट 7 सब मजा नहीं आया इंको फिर नोट 7S ले आये कुछ भी करती है कंपनी अब भाई हमारे कह रहे है जेनूल शेक की यह कैमरा और बैटरी अच्छी थी यह 16,000 में कौन सा फोन लूँ या तो 17,000 में यह फोन ले लीज़े रियल्मी एक्स या फिर आप 15,000 में रियल्मी 5 प्रो के साथ जाओ कनिश कहरे है अब लाइव स्ट्रीम बहुत कम क्यू कर रहे हो मेरे भाई लाइव स्ट्रीम का पंगा यह है कि टाइम का थोड़ा सा पंगा हो रहा है इसलिए मैंने अब गेम प्लेस जान ले शुड़ कर दिया रिकॉर्ड डेट वाले और जल्दी आपको बड़ी फणी कमेंटरी देंगो भी लेगी तो यार स्टे ट्यून मेरा PUBG चैनल जो है कि कितना होने वाला है AK47 Music कह रहे एक बात करनी है कोशन मार्ग भी अब बात करनी थी तो लिख देते मैं जवाब देते था अब ऐसे कैसे बात करें प्यूज जोची भाई कहरें कि Realme XT FM 30S कौन सा लेना चाहिए और लॉंग टर्म के लिए मैं modest user हूँ ज़्यादा गेम नहीं खेलता बट overall phone ज़्यादा बढ़िया हो overall XT थोड़ा मेरे को ज़्यादा बढ़िया लगता भाई या glass bag के साथ है 4-4 cameras है और भी बहुत कुछ है यार तो XT आप वेट करो XT purchase कर लेना देबब राता कहे रहे हैं कि यार आपको क्या लगता है 4GB 64GB बेस वर्जन हो जाएगा 2020 में भी आर आज भी देखें तो 15,000 के price point पे आज कल जोगा devices आ रहे हैं वो हमें at least 4 या 64GB के साथ देखने को मिल रहे हैं बट जो 10,000 के नीचे वाले price point पे हम ज़्यादा तर देखेंगे तीन 32 देखने को मिलता है अभी भी दो सोला भी देखने को मिल जाता है तो at least 3 32 तो आना शुरू हो जाएगा बट कुछ कुछ devices में जैसे कि Infinix के devices आ रहे हैं या पर 4,64 आने शुरू हो गए Redmi Note 8 Pro इंडिया में कवाएगा यार which should I buy XT और Z1X which is better quality and good for long term use मुझे XT जादा पसंद आया भाई हाँ जी सबसे बड़ा कोशन है हिंदास में पूचा है कि love from Bangladesh ये तो है यार love you too and प्यार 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 भाई बंगलादेश से देखते हो इतना अच्छा लगता है और पूचते हैं कि Redmi K35G के साथ अक्तूबर में चाइना में आ रहा है क्या कहते हूँ पहली बात हो ये वाई एक phone launch होता है उसके अगले का यहां पर confirmation आ जाता है कि यार इस से भी को आ रहा है ऐसे ऐसे आ रहा है ये दो brand है ने चो रियल्मी और रेड्मी ये जो भी है Redmi K35G के साथ अनौस किया गया है मेरे को बहुत जादा खुशी हो रही है कि एक snap 700 series का processor कहने वैसे होगा बर नहीं मेरे को पता नहीं है क्या होने वाला है Qualcomm ने एक्चली बोला है कि 7 series का processor हमें देखने को मिलेगा 5G के साथ अब K30 700 series के साथ आएगा या 800 series के साथ आएगा ये तो देखने वाली बात है कि 5G आने वाला है भाई ये मज़दार चीज़ है देखते हैं ये base variable आते हैं या पर सिर्फ higher variable लेकर आते हैं ये तो time बताएगा पर अभी हमें सिर्फ wait करनी है तूबर गी technical प्रताब कहते हैं कि भाई love you always take so me love you too मेरे भाई love you love you love you love you बस प्यार देते हो मेरे भाई एवर शुमम कह रहे हैं आप Apple के product यूज़ करते हो भाई Apple के product नहीं यूज़ करते Apple खाते ज़रूर है कभी कभी पर Apple mega बहुत है या और मेरे को वर्त नहीं लगता तुशार कह रहे हैं कि Z1X और Samsung M30S तो मेरे को overall यह है दोनों phones ही गाफी अच्छे लग रहे हैं इस वाग और दोनों को compare करूं Samsung थोड़ा सा better लगता है इन दोनों में से तो बाकी यार दोनों में ही अच्छा सब कुछ बढ़िया दे दिया है बढ़ वो ही है कि 6000 MHz की वैडरी जो Samsung में है न वो कमाल है और यह कोशन वैसे हमारे तुशार साहू और विस्वजी श्रेठी भाई दोनों ने बूचा है लगी बदान कहा रहे हैं एक mobile दे दे यार भाईया दो दो गिमवेच चल रहे है पार्टिजिमेट कर लो क्या पता जीत चाओ है की नहीं नहीं तो बहुत जाद है तो लो यार खीच लो तो यह थे हमारे आज की कुशन हमारे जी सोमी जी एपिसूट के लिए और जिनको इस हैस्टैक से प्रवब्लम को जादी हो रही है भाईया कुछ नहीं किया जा सकता है तो रख दिया गया है तो मैं आपको मिलता है अगले एपिसूट में तब तक अपर आपने चैनल में वी करेक लिए क्याल क्रीप स्वाल नहीं के और आलवे सेखिए लव यू एंड ख्याल रख हो यार हैपी संडे बाबाए